Samsung mobile camera failed problem, camera warning problem, how to fix. If you also facing this problem then watch this video till end. दोस्तों अगर आपको भी इस तरीके की प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है, आपके पास सैमसंग का मोबाइल है जिसमें आपको इस तरीके से जो है कैमरा को ओपन करते हो तो यहाँ पर आपको वार्निंग आ जाता है एंड आपको camera failed की प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। अब ये प्रॉब्लम कैसे फिक्स करना है आज की इस वीडियो को देखने के बाद ही पता लग जाएगा। अगर आपके पास सैमसंग का या फिर कोई सा भी मोबाइल है जिसमें आपको ये जो है प्रॉब्लम आ रही है तो ऐसे में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कैसे इसको फिक्स कर सकते हो, how to fix this problem. So first of all अगर आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है तो सबसे पहले आपको अपनी मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करके आपको एक बार से देख लेना है ये वाली सेटिंग करके जो मैं आपको अभी बताऊंगा। मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करना है एंड आपको जाना होगा ऐप्स के ऑप्शन में एंड then आपको ऐप मैनेजमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको यहाँ पर सी ऑल ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद ऊपर सर्च बार मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करके आपको सर्च करना है कैमरा ऐप को एंड कैमरा ऐप को ओपन करना है। उसके बाद सबसे पहले आपको अपने कैमरा ऐप का फोर्स स्टॉप कर देना है। उसके बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पे स्टोरेज एंड कैच के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको क्लियर कैच करना है एक बार से। उसके बाद फिर से आपको क्लियर स्टोरेज डाटा या फिर कह सकते हो क्लियर डाटा यहाँ पर आपको क्लिक करके कर देना है अपने ऐप का। उसके बाद यहाँ से आपको बैक करना है। अब बैक करने के बाद आप सभी लोगों को ध्यान से देखना, अभी यहाँ पे आपको जो है हल्का सा यहाँ पे जो है आपको एक परमिशंस का ऑप्शन मिलेगा जहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे इसकी जो परमिशंस का ऑप्शन जो है यहाँ से इसको जो है बंद कर देना है और बंद करने के बाद फिर से दोबारा से इसको अलाउ कर देना है। अब कैमरा के ऑप्शंस को अलाउ करने के बाद, ऑफ करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना होगा फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे बैक करना है और फिर से आपको बैक करते जाना है एंड उसके बाद आपको अपना मोबाइल को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के लिए आपका अपडेट आपको है क्या नहीं देखने के लिए आपको सिस्टम में जाना है और फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपडेट जाके अपना चेक करना है कि आपका मोबाइल अपडेट है क्या नहीं। अगर मोबाइल अपडेट है तो आपको फिर क्या करना होगा, मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है एंड यहाँ पर आपको सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है रीसेट सेटिंग्स। रीसेट सेटिंग्स आपको सर्च करना है। यहाँ पे देखो रीसेट सेटिंग्स आप जैसे ही सर्च करोगे फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पे जो है रीसेट का एक ऑप्शन या फिर आप रीसेट सर्च कर लो एंड यहाँ पे आप रीसेट का ऑप्शन आ जाएगा। सो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद रीसेट के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको अपनी मोबाइल का यहाँ पे जो है ऐप परफॉर्मेंस रहेगा यहाँ से आपको रीसेट कर देना है। और रीसेट करने के बाद आपको यहाँ पे सिंपली जो है आपको जाना है प्ले स्टोर में एंड यहाँ पे आप जो है अगर आपका कैमरा यहाँ पे अभी फ़िलहाल के लिए काम नहीं करता है तो यहाँ पर आप जो है ओपन कैमरा का यूज़ कर सकते हो। ये कैमरा के लिए फ़िलहाल के लिए यूज़ कर दो, अगर आपका काम नहीं करता है तो थोड़ी देर में आपका फिक्स हो जाएगा। जैसे इसको डाउनलोड करके यूज़ करोगे तो फिर आपका कैमरा जो है यहाँ पे काम करना शुरू हो जाएगा। देख सकते हो आपका जो सैमसंग का कैमरा जो है वर्क करना शुरू हो जाएगा और जिससे आप फोटोज़ भी ले सकते हो। I hope this video is helpful to you. Make sure like and subscribe to the channel. देख सकते हो आपका यहाँ पे प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगा। अगर प्रॉब्लम फिक्स नहीं होता है तो आप जो है ओपन कैमरा का यूज़ कर लो, थोड़ी देर के बाद आपका फिक्स हो जाएगा। मोबाइल को रिस्टार्ट कर देना। Thanks for watching video.